गर्मी अपनी चरम सीमा पे है। इस गर्मी से राहत दिलाने के लिए और आपका रिफ्रेशिंग मोड ऑन करने के लिए मैं लाई हूँ एक ट्राइड एंड टेस्टेड रेसिपी। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Food World में। मैं लौटी हूँ एक कूलिंग इफेक्ट रेसिपी के साथ जिसका नाम है नींबू पुदीना शरबत। मैं कोशिश करती हूँ कि जो रेसिपीज मैं आपके लिए लेके आऊँ वो टेस्टी तो हो ही, साथ के साथ हेल्दी भी हो। पुदीना और नींबू से बनी ये रेसिपी बहुत हेल्दी है और साथ के साथ डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी है। इस रेसिपी को शुरू करने से पहले SG Food World को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। और देरी ना करते हुए चलिए बनाते हैं नींबू पुदीना शरबत। नींबू पुदीना शरबत बनाने के लिए एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें ऐड करेंगे एक कप पुदीना, पूरा भरा हुआ। पुदीना के पत्तों को पहले मैंने तोड़ लिया, उसके बाद पानी में अच्छे से धोया है। पूरा गंध निकल जाने के बाद इसको छन्नी पे सुखाया है। सूख जाने के बाद इसको मिक्सी में मैंने ऐड किया है। पुदीना गर्मियों में ही आता है और बहुत ही अच्छा होता है ये। जितनी भी स्टमक की प्रॉब्लम्स होती हैं, इंडाइजेशन वगैरह, उसको रिजॉल्व करता है, इम्यून सिस्टम बूस्ट करता है। तो दोस्तों, है ना ये रेसिपी हेल्थ से भरपूर। अब मैं इसमें ऐड करूंगी तीन टेबलस्पून शुगर। आप ये चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना मीठा आपको चाहिए। आधा टीस्पून के करीब मैं इसमें डालूंगी काला नमक। आधा ही टीस्पून मैं यहाँ पे डालूंगी भुना हुआ जीरा। जीरा को मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया तवे पे, उसके बाद इसको पीस लिया, तो ये आपका रेडी हो गया भुना हुआ जीरा। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक Lemon का जूस। नींबू जो है हमारी रेसिपी का सेकंड मेन इंग्रेडिएंट है और ये भी बहुत ही फ़ायदा करता है डाइजेशन में और स्किन की क्वालिटी जो है वो भी इम्प्रूव करता है। विटामिन सी से भी भरपूर है, तो ये जो ड्रिंक है बहुत ही हेल्दी बनने वाली है, टेस्टी भी और हेल्दी भी। अब मैं ऐड करूंगी आधा कप पानी। अब ब्लेंड करेंगे तब तक जब तक पुदीना के पत्ते अच्छे से बारीक पिस नहीं जाते। हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, देख सकते हैं आप कितना बढ़िया ग्रीन कलर आया है पुदीने से। और ये ड्रिंक बिल्कुल रेडी होने वाली है, झटपट बनने वाली। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बस एक बाउल लेंगे और उस पर रखेंगे छलनी और छलनी की मदद से हम छान लेंगे ये मिक्सचर, ताकि कोई भी जो पुदीना लीव्स रह गई हों वो छन जाए और हमारे मुंह में ना आए। अब साथ ही साथ हम ऐड कर देंगे एक कप पानी। जो पानी हम यहाँ पे ऐड करेंगे वो बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, क्योंकि जो हमारी ड्रिंक है, जो हमारा शरबत है, वो बिल्कुल रिफ्रेशिंग लगना चाहिए। एक कप पानी हमने मिक्सी जार में ऐड किया है और अच्छे से मिक्स करने के बाद वो भी छलनी की मदद से छान लेंगे। स्पून की मदद से जो बाकी बचा मिक्सचर है उसको भी छान लेंगे।
ये ड्रिंक सर्व करने के लिए ऑलमोस्ट रेडी है। देखिए कितना बढ़िया हरा रंग आया है। हरा रंग मतलब हेल्थ। बस अब सर्व करने के लिए एक गिलास लेंगे और ग्लास में ऐड करेंगे तीन चार Ice cubes. अब इस ग्लास में पोर करेंगे जो ड्रिंक हमने बनाई है। आप इस ड्रिंक में एक ट्विस्ट ला सकते हैं और इसको और रिफ्रेशिंग बना सकते हैं। तो उसके लिए आप इसमें ऐड कर सकते हैं सोडा। आप जो ये शरबत है वो सिर्फ थ्री फोर्थ ऐड कीजिए और बाकी इसमें वन फोर्थ ऐड कीजिए सोडा, तो ये और रिफ्रेशिंग लगेगा। बनाइए ये ठंडी ठंडी कूलिंग इफेक्ट वाली समर ड्रिंक। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ इस रेसिपी को शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे साथ शेयर कीजिएगा अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.